और भैया जी का हो रहा, हम हैं Devesh, करत हैं निवेश। दोस्तों कहा जाता है कि बुरा जो देखन मैं चला, बुरा ना मिले आ कोई, जो दिल खोजो आप नो, मुझसे बुरा ना कोई। NDTV पर यही बात सिद्ध होती है। दरअसल NDTV आपको जानकारी लग गई होगी, अडानी के अंटे में फंस गई है और बुरी तरीके से फंसी है। तो सवाल उठता है कि दुनिया भर को गोदी मीडिया कहने वाली NDTV आखिर अडानी की गोद में कैसे बैठ गई? अचानक से NDTV इस अंटे में कैसे फंस गई? तो दोस्तों पीछे जाना पड़ेगा। बात है साल 2009 की। कॉम्प्लेक्स फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है, समझने के लिए इसको सिंप्लीफाई कर रहे हैं बहुत सरल शब्दों में। तो दोस्तों बात है साल 2009 की। NDTV के फाउंडर्स कौन हैं? राधिका रॉय और प्रणय रॉय। राधिका रॉय का ले लो आप आर आर और प्रणय रॉय का ले लो आप पी आर। तो आर आर पी आर नाम की इनकी कंपनी थी। वो जो आर आर पी आर नाम की कंपनी थी उसने आईसीआईसीआई बैंक से लोन ले रखा था। तो इन्होंने क्या किया, आईसीआईसीआई बैंक का लोन चुकाने के लिए नया लोन लिया। इसकी टोपी उसके सर। पुराना लोन चुका नहीं पा रहा है तो नया लोन ले लो। तो नया लोन किससे लो? तो इन्होंने नया लोन लिया। एक कंपनी थी वीसीपीएल। वीसीपीएल नाम की कंपनी से इन्होंने लोन लिया। लोन लेके बैठ गए, दस सालों के लिए लोन लिया गया था। 2019 तक की बात थी। जब लोन चुकाने की बात आई तो भैया इन्होंने हाथ खड़े कर दिए। विवाद हुआ भाई सब जमाने भर का, सेबी में गया, कोर्ट कचहरी का मामला गया, सब जगह जो है पंगे होते रहे, विवाद होता रहा, रायता फैलता रहा। लेकिन मुद्दे की बात क्या है? मुद्दे की बात यह है कि आपने लोन लिया था साल 2009 में 400 करोड़ का। तो भैया जी वो जो लोन का एग्रीमेंट होगा, खर्रा होगा उस एग्रीमेंट में, उसमें कुछ ना कुछ तो व्यवस्था की होगी वीसीपीएल ने, करेक्ट? यदि साहूकार से आपको पैसा चाहिए तो आप सोना गिरवी रखोगे, जमीन गिरवी रखोगे, घर गिरवी रखोगे। अरे गुरु साहूकार छोड़ दो, बैंक से भी अगर लोन चाहिए है तो आप अपनी सैलरी स्लिप लगाओगे, नौकरी की गारंटी दोगे, आप जो है घर गिरवी रखोगे, सोना गिरवी रखोगे, तभी बैंक आपको कर्जा देंगे। ना तो साहूकार ना बैंक, कोई हमें जानते तो है नहीं। पैसा तभी मिलता है जब कुछ ना कुछ गिरवी रखना पड़ता है। तो इनके केस में जो है इन्होंने कुछ गिरवी नहीं रखा था, इन्होंने सिर्फ क्या दिया था, कॉल ऑप्शन दिया था। ये कॉल ऑप्शन दिया था इन्होंने वीसीपीएल को कि आप भविष्य में हमारी कंपनी खरीद सकते हो। ये जो कॉल ऑप्शन मिला था वीसीपीएल को, उसी कॉल ऑप्शन का अंटा है जिसमें NDTV ग्रुप फंस गया। तो कॉल ऑप्शन का अंटा क्या था? अंटा ये था कि वीसीपीएल आरआरपीआर में हिस्सेदारी खरीद सकता है पूरी हंड्रेड परसेंट। जिस वीसीपीएल ने आरआरपीआर को लोन दिया था 400 करोड़ का साल 2009 में, वो अब जो है Adani Group की कंपनी है। कई सारी बीच में कंपनियां और फाइनली Adani Group कंट्रोल करता है वीसीपीएल को। तो सरल शब्दों में, मोटे मोटे शब्दों में कहा जा सकता है कि वास्तव में 10-12 साल पहले आरआरपीआर को जो लोन मिला था वो Adani Group ने दिया था। Adani Group की गोद में ये NDTV बैठा हुआ था। मतलब दुनिया गोदी मीडिया है और खुद जो है अडानी की गोद में बैठे हो। ये है NDTV की सच्चाई। तो वीसीपीएल ने क्या कहा, वीसीपीएल की आरआरपीआर में हिस्सेदारी हो गई पूरी, लेकिन जो आरआरपीआर है उसकी 29% कुछ हिस्सेदारी है NDTV में। तो आप देखिए अब चेन, अडानी की हिस्सेदारी पूरी है किसमें? वीसीपीएल में। वीसीपीएल की पूरी हिस्सेदारी है आरआरपीआर में, और आरआरपीआर ये जो प्रणय रॉय और राधिका रॉय की कंपनी है उसमें पूरी हिस्सेदारी आ गई। अब ये जो प्रणय रॉय और राधिका रॉय की कंपनी है उसकी 29% हिस्सेदारी किसमें है? NDTV में। तो ये जो 29% हिस्सेदारी है ये पूरी चली गई Adani Group के पास। NDTV में 29% हिस्सेदारी मिल जाती है Adani Group को। क्यों? क्योंकि गुरु इन्होंने लोन ले रखा था साल 2009 में, कोई ये उपकार नहीं कर रहे, कोई धर्मशाला नहीं खोल रखी इन्होंने, इन्होंने लोन लिया था, 29% उनको मिल गई, 26% का वो दे रहे हैं open offer. Open offer क्या होता है? खुला इनविटेशन। खुला इनविटेशन दिया है उन्होंने NDTV के बाकी शेयर होल्डर्स को कि भैया जी तुम्हें अपना शेयर बेचना हो तो दो सौ चौरानवे रुपए का भाव है, बेचना है तो बोलो। तो 29% हिस्सेदारी Adani Group को मिल गई थी उस लोन के एवज में जो 10 साल 12 साल पहले दिया गया था, और 26% हिस्सेदारी वो ले रहे हैं थ्रू open offer. यदि ये open offer सफल हो जाता है तो 29% प्लस 26% कुल मिला के 55% के लगभग हिस्सेदारी होगी जो Adani Group के हाथ में आ जाएगी। यदि 55% आ गई तो वास्तव में जो NDTV है वो Adani Group की हो जाएगी। देखो क्विंट उन्होंने पहले ही खरीद लिया, अब जो है NDTV का नंबर है। दोनों ये कंपनियां बहुत होशियार बनती थी भाई साहब अखबारों में, और इन दोनों का हश्र क्या हुआ, दोनों की दोनों अडानी के लपेटे में आ गई। अब ये बन रही है विक्टिम के भैया हमें खरीद लिया, हमें खरीद लिया, हमें open offer दे रहे हैं, हम बिकना नहीं चाह रहे लेकिन हमें खरीद रहे हैं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हनन हो रहा है, हमारी आवाज दबाई जा रही है। अरे भैया जी ये सब फालतू की बातें हैं। आप सिंपल सी बात बताओ, 2009 में आपने कर्जा क्यों लिया था? सिंपल सी बात है। और जो कर्जे का एग्रीमेंट है उस पर आपने साइन क्यों किए थे? वो समस्या की जड़ है, उसका जवाब देना नहीं है। आपको क्या बोलना है कि भैया फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, लोकतंत्र खतरे में है, सेकुलरिज्म पर आंच आ गई, कुछ ना हो पाएगा भैया जी। एग्रीमेंट है, कागज पर है, आपने साइन किए हुए हैं। तो हो सकता है NDTV में जो प्रणय रॉय और राधिका रॉय की 29% की हिस्सेदारी है, ये इतनी आसानी से तो छोड़ेंगे नहीं। हो सकता है ये कोर्ट कचहरी में और चले जाएं और मामला उलझे, तो कुछ भी हो सकता है। अभी हम ये नहीं कह रहे कि open offer सक्सेसफुल हो जाएगा, Adani Group जो है NDTV को खरीद लेगा, लेकिन मुद्दे की बात यह है कि Adani Group बराबर आगे बढ़ रहा है NDTV को एक्वायर करने के लिए। NDTV के जो बड़े-बड़े विद्वान हैं जो कि दारू पी पी कर पूरी दुनिया को कोसते थे, अब उनका असली चेहरा दुनिया के सामने उजागर हो गया है कि भैया जी असलियत में तो अडानी से कर्जा लिए बैठे थे। अब इनका भविष्य क्या होगा, ये भविष्य में NDTV पर रहेंगे या यूट्यूब पर पत्रकार बन जाएंगे, वो आगे आने वाला भविष्य बताएगा। लेकिन दोस्तों ये इवॉल्विंग घटनाक्रम है, इसकी हम चर्चा आगे भी करते रहेंगे। इसी बीच दोस्तों हम जल्दी ही चालू करने वाले हैं आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स। जब लोग नए नए शेयर मार्केट में आते हैं तो उन्हें ऑप्शंस बड़े प्यारे लगते हैं, क्योंकि ऑप्शंस में 10 से 20 हजार का आप प्रीमियम दो और पोजीशन खड़ी कर लो, थोड़ा सा निवेश करके आप बड़ी पोजीशन क्रिएट करो, बड़ा प्रॉफिट होगा। इसलिए लोग ऑप्शंस खरीदते हैं। लेकिन ऑप्शंस में भी डर रहता है कि साहब प्रीमियम दिया है कहीं वो गल ना जाए, क्योंकि प्रीमियम जो आप देते हो वो बर्फ होती है, बर्फ अपने आप गलती है, वो प्रीमियम गलेगा, वो गलने के लिए ही है।
तो ये जो प्रीमियम गलने का खतरा है वो खतरा भी खत्म कर देंगे आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स में। ऑप्शंस डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट समझना होता है कठिन, इस्तेमाल करना होता है कॉम्प्लेक्स, लेकिन उनको सरल और आसान बनाएंगे आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स के माध्यम से। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए आत्मनिर्भर ऑप्शंस कोर्स। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।